देखे, क्लास्ट एकसिसाइस 10.2 का कॉस्चन नमर फर्स्ट है, कॉस्चन हम से बोला गया है, फ्रॉम अ पॉइंट क्यू, एक पॉइंट है क्यू, ठीक, दे लेंथ अफ दे टेंजेंट तो अ सर्किल इस 24 सेंटीमिटर, जो एक टेंजेंट कीची गई है एक सर्किल पर क्यू क्यू पॉइंट से उसकी जो लेंथ है, वो कितनी है, 24 सेंटीमिटर है, and the distance of q from the center is 25 सेंटीमिटर, और q पॉइंट की जो सर्किल के सेंटर से, जो डिस्टैंस से वो कितनी है, 25 सेंटीमिटर है, the radius of the circle is, तो हमें, जो है, radius of the circle, यानि कि circle की radius हमें find करनी है, उसके लिए option हमें हमें हाँ पर given है, तो हमें circle की, इस circle की radius निकालनी है, तो इस circle की radius को हमें हाँ पर r ले लेते हैं, ठीक है, और ये point क्यू आया है, तो इसको जो है, p point ले लेते हैं, ठीक, अब देखिए, हमें जो है, qp की length हमें given है, qp is equal to 24 सेंटीमिटर हमें given है, जो o q है, वो कितना है, 25 स सेंटीमिंटर है, हमें जो है, r की value निकालनी है, अब देखिए, एक बात आप हमेशा ध्यान रखें, कि जो circle की, जो tangent होती है, जो radius होती है, उन दोनों की बीच का जो angle होता है, वो right angle होता है, यहीं कि 90 degree का angle होता है, और जब कभी किसी triangle में कोई एक angle 90 degree हो जाता है, तो उसमे हम pathogras theorem लगा सकते हैं, pathogras theorem क्या होती है, pathogras theorem की मदद से हम अगर हमे right angle triangle की दो sides मालूम है, और तीसे side हमें find करनी है, तो हम उसको find कर सकते हैं, ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, pathogras theorem लगानी पड़े ही, क्योंकि यहाँ पर एक angle 90 degree है, और जब pathogras theorem लगा होता है, बाकी जो दो sides जो है 90 degree को बनाती है, यह बना रही है, यह बना रही है, इन दोनों के square के sum के, यनि के QP का square, इसका square plus जो OP है, OP के square की, ठीक है, तो OQ जो है, वो कितना है, 25 का square हो जाएगा, QP की बात करते हैं, तो 24 का square हो जाएगा, और OP की अगर हम बात करते हैं, त तो डो पी हमने क्या माना था R R square तो 25 का स्कॉइर होता है 625 और 24 का हो जाता है 576 और प्लस में R square अब जब इसको 625 तो इधर ही है जब इसको इधर ले गर के आएंगे तो ये minus का हो जाएगा is equal to R square जब इसमें इसको minus करेंगे तो हम 49 आजाएगा is equal to r square तो r square is equal to 49 लिख सकते हैं हमें ये मालूम है कि अगर किसी के उपर square होता है तो इसको उपर से square अटाना होता है तो इसको उपर से square अटा के सामने वाले पर root आ जाता है उसको हम 7 into 7 लिख सकते हैं तो r is equal to कितना जाएगा 7 ठीक है 7 cm तो इसलिए radius जो आजाएगी is 7 cm तो option कौन से सही हो जाएगा